हेलो बच्चों, कैसे हैं आप सभी? मैं मिसेस अनु रॉय आप सभी बच्चों का Competition Community के यूट्यूब चैनल में स्वागत करती हूँ। संस्थान के द्वारा जो आयोजित कार्यक्रम है जिसका नाम है संग्राम सीरीज, उसके अंतर्गत मैं आपके समक्ष एक बार फिर से उपस्थित हुई हूँ। मुख्य प्रश्न पत्र भाषा के अंतर्गत तीसरे हिस्से को लेकर जो है हमारी छत्तीसगढ़ी भाषा। हालांकि छत्तीसगढ़ी भाषा नहीं है, परंतु चूंकि पाठ्यक्रम में परीक्षा के अनुसार रखा गया है, इसलिए इसे छत्तीसगढ़ी भाषा का प्रश्न पत्र कहा जाता है। आप सभी को पता है, जब तक यह आठवीं अनुसूची में लिखित दर्जा प्रदान नहीं कर लेता, अपने आप को प्राप्त नहीं करवा लेता, तब तक इसे छत्तीसगढ़ी बोली कही जाएगी। लेकिन पाठ्यक्रम के अंतर्गत परीक्षा में पूछे जाने की वजह से इसे तृतीय भाषा के तौर पर हम तीसरे हिस्से में छत्तीसगढ़ी भाषा को लेकर पढ़ते हैं। इसके अंदर भी हिंदी की तरह दो प्रकार के प्रश्न होते हैं, एक होता है व्याकरण पक्ष और एक होता है आपका साहित्य का खंड। इसमें भी अगर हम 50 नंबर के अंकों की बात कर दें तो मान के चलिए कि आपके व्याकरण से संबंधित प्रश्न 25 से 30 नंबर के होंगे। उसी प्रकार 8 से 10 नंबर का आपका रचनाकार वाला हिस्सा होगा और बाकी जो 8 से 10 नंबर के प्रश्न होंगे ये आपका उन हिस्सों से लिया जाता है जो आपकी छत्तीसगढ़ी बोली भाषा का विभिन्न क्षेत्र में योगदान है, छत्तीसगढ़ का साहित्य है, उसकी विकास है, लोक साहित्य का वर्गीकरण है या बोली भाषा के प्रभाव है, वहां से प्रश्न जो है वो पूछे जाते हैं। या जो व्याख्यात्मक प्रश्न है उसके उत्तर लेखन में हमेशा या तो एक नंबर का या दो नंबर का प्रश्न पूछा जाता है। हाँ, कोई प्रश्न एकाध वर्ष ऐसा होगा जो 3 नंबर के लिए पूछ लिया गया होगा, 4 नंबर के लिए पूछ लिया गया होगा, पर मान के चलिए कि वहां पर बहुत छोटे व्याख्यात्मक प्रयोग जो है वो लिखने को दिए जाते हैं। तो आज के इस लेक्चर वीडियो में हम छत्तीसगढ़ी बोली भाषा के अंतर्गत किस प्रकार के प्रश्न आते हैं और कैसे उसका उत्तर लेखन करना है इसकी चर्चा करेंगे। यानी कि इसमें छत्तीसगढ़ का व्याकरण और साहित्य दोनों खंड को लेकर हम चलेंगे। तो देखें कि क्वेश्चन कैसे होंगे। छत्तीसगढ़ी भाषा के अंतर्गत 50 नंबर का यह पूछा जाता है। जो छत्तीसगढ़ी भाषा मुख्य प्रश्न पत्र जो प्रथम है उसमें तीसरा भाग में आता है। पहले भाग है आपकी हिंदी और दूसरी भाग है आपकी अंग्रेजी और तीसरे भाग में आती है छत्तीसगढ़ी भाषा। क्लियर? तो चलिए सबसे पहला देखते हैं विकारी शब्द से प्रश्न। अब आप कहेंगे कि विकारी शब्द क्या है। इसके अंतर्गत आपको संज्ञा, सर्वनाम, क्रिया, विशेषण, वचन, लिंग, काल, कारक रचनाएं या फिर आपके ऐसे पक्ष जो क्रिया, विशेषण, संबंध बोधक ऐसे पक्ष से लेकर हैं, तो विकारी और अविकारी शब्द से संबंधित प्रश्न से भी आपको एक एक नंबर का, दो दो नंबर का प्रश्न पूछता है। तो मैंने हिंदी में जैसे आपको बताया था वही रणनीति आपको यहाँ पर भी अपनानी है।
जैसे कि एक पहला प्रश्न क्या कह रहा है, निम्नलिखित छत्तीसगढ़ी पुल्लिंग शब्दों को स्त्रीलिंग शब्द में परिवर्तन करना है। ठीक है, जैसे कि डोकरा और ठेठवार, इसी प्रकार बोकरा और लइकोरिहा। तो अगर देखा जाए तो अगर ये केवल दो है, अगर ये दो है तो एक एक में हमारे नंबर है, और अगर इसी प्रकार अगर मान लीजिए ये चार है और अगर ये आपको केवल कह दे चार अंक का है, तो ध्यान रखिएगा कि अगर चार नंबर का है मतलब ईच वन ऑप्शंस में आपको एक नंबर दिया गया है, लेकिन अगर यही दो अंक का है, ठीक है ना, और केवल दो दिया है तो आपको उसके लिए मानना होगा कि दोनों विकल्प में एक एक नंबर है। ठीक है, तो जैसे आपको उत्तर लेखन करना होगा तो आप क्या लिखेंगे, जैसे कि आप उतारेंगे डोकरा, है ना। अब अगर हम स्त्रीलिंग शब्द है तो हम लिखेंगे इसको डोकरी, ठीक है ना। आप इस रूप में भी लिख सकते हैं, लेकिन इसी का एक पक्ष और है, जैसे कि आप यहाँ पर लिख सकते हैं पुल्लिंग शब्द, ठीक है, और इधर लिख सकते हैं आप स्त्रीलिंग शब्द। ठीक है, ऐसी सिचुएशन में नंबर वन कर दिया, जैसे कि यहाँ पर लिख दिया डोकरा और यहाँ पर लिख दिया आपने डोकरी। ठीक है, इसी प्रकार ठेठवार तो ठेठवारिन। इस रूप में बोकरा है तो आप लिखेंगे बोकरी और लईकोरहा है तो आप लिखेंगे लईकोरहीन। ठीक है, दूसरी बात ध्यान रखिएगा कि छत्तीसगढ़ी बोलना तो आसान लगता है, परंतु लिखने के लिए हमें थोड़ी सी परेशानी महसूस होती है। आपको पता होगा कि छत्तीसगढ़ी बोली भी देवनागरी लिपि में लिखी जाती है। इसको लिखने के तरीके में उसका उच्चारण करते समय क्लियरिटी का होना जरूरी है। जैसे कि लईकोरहा है तो लईकोरहीन लिखेंगे, ठीक है ना, तो वहां पर वर्तनी की शुद्धता का होना जरूरी है। चलिए इसी का दूसरा हिस्सा दे देता है, कभी-कभी दे देता है स्त्रीलिंग शब्द है जिसको पुल्लिंग शब्द में बदलना है। यहाँ पर भी देख लीजिए, अगर ये चार नंबर का होगा, चार विकल्प है तो एक विकल्प में आपको एक नंबर होगा। अगर वो दो विकल्प है और दो नंबर के हैं, मतलब यहाँ पर भी आपके एक एक अंक जो है एक एक विकल्प में होंगे। तो यहाँ पर भी उत्तर लेखन कैसे करना होगा, यहाँ पर भी करना होगा, बहुत सुंदर रूप में करना चाहते हैं तो यहाँ पर लिख दीजिए आप स्त्रीलिंग शब्द, है ना, यहाँ लिख दीजिए स्त्रीलिंग शब्द, ठीक है, और यहाँ पर लिख दीजिए आपका पुल्लिंग शब्द, ठीक है। ऐसे सिचुएशन में नंबर वन डाल देते हैं, जैसे कि बछिया, ठीक है, तो पुल्लिंग में क्या कहलाने लगता है वो, जैसे कि बछवा कह दिया, ठीक है। इसी प्रकार देखा जाए तो अगर वो जकही कहता है तो हम क्या लिखेंगे, जकहा।
ठीक है, और इस प्रकार आपको लिखना है। इसके बगल में अगर आपने यहाँ पर बछवा लिख दिया, इसी प्रकार इसके बगल में अगर आपने पनिहार लिख दिया तो नंबर कट जाएगा, मान के चलिए नंबर कट जाएगा। इसलिए आपको जहां पर जगह दिया है वहां पर लिखना है। हिंदी की तरह पूरा इसका व्याकरण भी उसी रूपरेखा के अनुसार चलेगी कि दिए गए स्थान पर भी उत्तर लेखन को हमें करना है। तो सबसे ज्यादा प्रति वर्ष आपके वचन और लिंग से प्रश्न जरूर पूछा जाता है। तो आपको सीजीपीएससी मुख्य परीक्षा के लिए सबसे ज्यादा व्याकरण के पक्षों में किनको ध्यान रखना होगा? वचन और लिंग से हमेशा प्रश्न पूछते हैं, इसलिए ये दो टॉपिक है जिसको ज्यादा फोकस करना है। इसके अलावा जो छोटे-छोटे पक्ष हैं जैसे कि संज्ञा हो गई, सर्वनाम हो गया, विशेषण हो गया, क्रिया हो गई, इनको भी पूछा जा रहा है। साथ ही इसमें टेंस यानी कि काल और कारक रचनाएं ये भी विशेष तौर पर पूछी जाती है, क्योंकि इसी के आधार पर ट्रांसलेशन वर्क जो है वो आपको देता है। ठीक है, अब दिया है देखिए, जहां पर मैंने आपको एक प्रश्न ये बताया कि कभी बदलने के लिए कहता है, कभी जेंडर चेंज करने के लिए देता है, पुल्लिंग को स्त्रीलिंग में बदलिए या स्त्री सूचक शब्द का पुल्लिंग रूप लिखिए। कभी-कभी यही प्रश्न वन लाइनर की तरह दे देता है कि संगवारी कौन सा लिंग है। अब यहाँ पर आप पुल्लिंग बस मत लिखिए, है ना, आप क्या लिखेंगे? संगवारी पुल्लिंग शब्द है, या कह सकते हैं संगवारी में पुल्लिंग शब्द है, ठीक है ना, संगवारी में पुल्लिंग शब्द है, ठीक है ना, या आप कह सकते हैं संगवारी एक पुल्लिंग शब्द है, ठीक है ना। तो आप इसको एक सेंटेंस को कंप्लीट करिएगा, ठीक है ना। तो संगवारी पुल्लिंग शब्द है, या अगर आप लिखना चाहें तो इसको इस रूप में भी लिख सकते हैं बेटा, जैसे कि संगवारी लिख दिया, यहाँ पर लिख दिया पुल्लिंग शब्द, ठीक है ना। तो यहाँ पर आंसर आपका क्लियर होता है। या तो इस रूपरेखा में लिखिए, वन लाइनर है, दो अंक का दिया है, मतलब दो प्रश्न दिया है। यहाँ पर देखिए वचन और लिंग से एक प्रकार का प्रश्न पूछा है, इसमें एक नंबर और इसमें एक नंबर। तो संगवारी कौन सा लिंग है, तो आप लिख सकते हैं संगवारी पुल्लिंग शब्द, या कह सकते हैं संगवारी में पुल्लिंग शब्द है, या फिर कह सकते हैं संगवारी में पुल्लिंग है, ठीक है। अब आता है आपका क्वेश्चन नंबर टू, टूरी मन कौन सा वचन है, ठीक है ना। तो यहाँ पर जेंडर पहचानने बोला, वैसे यहाँ पर वचन पहचानने बोला। अगर आप चाहें तो वन लाइनर की तरह लिख सकते हैं, टूरी मन में बहुवचन है, या टूरी मन बहुवचन शब्द है, या आप इसका तरह लिख सकते हैं जैसे कि टूरी मन, यहाँ पर लिख सकते हैं बहुवचन, ठीक है। और यहाँ इस तरह लिखने से वाक्य क्या होते हैं, पूर्ण हो जाते हैं, ठीक है। अगली बारी अगला क्वेश्चन क्या कहता है, तीन घंटा ले पानी बरसत है, वाक्य में कौन सा काल है। अब देखिए यहाँ पर टेंस से रिलेटेड प्रश्न पूछ रहा है, तीन घंटा ले पानी बरसत है, ये भी बेटे देखिए दो नंबर का है।
सोचिए वन लाइनर क्वेश्चन है और आपको बता दूं आपके दिमाग की सोच ये कहती है कि छत्तीसगढ़ी बहुत टफ है, लेकिन एक चीज बता दूं, चाहे छत्तीसगढ़ी हो, इंग्लिश हो या आपकी हिंदी भाषा हो, सीजीपीएससी में चार दिन के प्रश्न पत्र में सबसे ज्यादा स्कोर अगर आप किसी प्रश्न पत्र में कर सकते हैं तो प्रथम प्रश्न पत्र है जो है आपकी लैंग्वेज का। यानी अगर आपको डिप्टी कलेक्टर का पोस्ट लेना है या किसी उच्च स्तर के पद पर जाना है तो आप सबसे पहली बात, आप भाषा पर अगर जितनी ज्यादा पकड़ करेंगे तो प्रथम प्रश्न पत्र अगर आपका स्ट्रांग है तो मान कर चलिए एसे का पेपर भी आपका स्ट्रांग होगा। इसलिए सीजीपीएससी में सबसे ज्यादा स्कोर करके यदि आपको कोई पेपर देता है तो वो है लैंग्वेज का पेपर। महज व्याकरण में आपने हिंदी में भी देखा होगा कि वन लाइनर क्वेश्चन होते हैं, कुछ प्रकार के उसमें आपको दिमाग लगाने की जरूरत नहीं है। अगर वो तत्सम शब्द है, चंद्र तो है, उसके पीछे लॉजिक लगाने की जरूरत नहीं है। लेकिन अन्य प्रश्न पत्र में क्या होता है, उसके पीछे आपको बहुत सारी चीजों को सोचना समझना पड़ता है, तर्क वितर्क करने के बाद में आंसर को इतना बांधना होता है कि उत्कृष्ट तरीके से आपका आंसर आपके भावों को, आपके अर्थों को स्पष्ट कर सके। व्याकरण में आपको ऐसा कुछ भी नहीं करना होता, इसलिए सबसे ज्यादा स्कोर करके देता है आपको लैंग्वेज का पेपर, वो हिंदी हो, इंग्लिश हो या chhattisgarhi language हो। देखिए दो दो नंबर के लिए प्रश्न पूछ रहा है, आपने यहां भी देखा कि दो नंबर के लिए पूछ रहा है, मतलब ये एक एक नंबर का हो गया। अब यहां से तो मामला और बदल गया कि यहां पर आपके दो दो अंक के प्रश्न पूछ रहे हैं, जहां पर आपको एक ही तरह का प्रश्न पूछा जा रहा। अब तीन घंटा ले पानी बरसत है, ऐसी सिचुएशन में अब मुझे छत्तीसगढ़ी नहीं आती तो मैं कैसे जानूं? अब ध्यान समझिएगा तो थोड़ा सा हिंदी से रिलेट करिएगा। क्या कह रहा है, तीन घंटा ले मतलब तीन घंटे से पानी बरसत है, मतलब पानी बरस रहा है। अब हमने क्या किया, तीन घंटा ले पानी बरसत है, मतलब तीन घंटे से वर्षा हो रही है। अब ये हमारे लिए क्या बन गया, ये हमारे लिए अपूर्ण वर्तमान काल बन गया। तो सेम सिचुएशन छत्तीसगढ़ी में भी है, इसलिए इसका इंसान आंसर क्या हो जाएगा, अपूर्ण वर्तमान काल, ठीक है ना, अपूर्ण वर्तमान काल, ठीक है। हालांकि मैंने क्या बोला कि सेंटेंस उतारना चाहिए, लेकिन चूंकि अगर आपका, मैंने पहले ही बताया, जो व्याकरणिक पक्ष है जिसमें आपके छोटे छोटे रहते हैं, जैसे तत्सम तद्भव पर्यायवाची, जेंडर का मैंने अभी बताया, उसमें आपको उतारना कंपलसरी है। लेकिन अगर आपका ऐसा लंबा वाला सेंटेंस है कि तीन घंटा ले पानी बरसत है, तो आप उसमें पूरा सेंटेंस भी लिख सकते हैं कि तीन घंटा ले पानी बरसत है, वाक्य में अपूर्ण वर्तमान काल है, ये भी लिख सकते हैं, या उसके नीचे अपूर्ण वर्तमान काल लिख देंगे तो भी नंबर आपको मिलेगा, ठीक है। गोठियाना शब्द की भाववाचक संज्ञा बनाइए। अब यहां पर आप क्या लिखेंगे, यहां पर लिखेंगे गोठ, ठीक है ना। अब गोठियाना शब्द का भाववाचक संज्ञा बनाइए। अब गोठियाना अगर कह रहा है तो बात से बतियाना है, बात से बतियाना है तो गोठ से बना हमारे लिए गोठियाना, ठीक है ना, गोठ से बना हमारे लिए गोठियाना, ठीक है। इसी प्रकार बइहा के चिन्हारी वाक्य में सर्वनाम शब्द कौन सा है? अब देखने वाली है बइहा के का चिन्हारी। अब सर्वनामिक शब्द है कि पागल की क्या पहचान, पागल, बइहा, छत्तीसगढ़ी में बइहा किसको बोलते हैं? पागल को। पागल की क्या पहचान कहते हैं? तो यहाँ पर हमारे लिए एक प्रश्न है, इसलिए वाक्य में क्या है? प्रश्नवाचक सर्वनाम है, ठीक है ना। आप क्या लिखेंगे? प्रश्नवाचक सर्वनाम, ठीक है, कि बइहा के का चिन्हारी वाक्य में प्रश्नवाचक सर्वनाम है, ठीक है ना। सर्वनाम शब्द कौन सा है कह रहा है, तो प्रश्नवाचक शब्द है सर्वनाम, जिसमें हम का का प्रयोग कर रहे हैं, है ना। तो आप क्या लिख सकते हैं कि बइहा के का चिन्हारी वाक्य में का प्रश्नवाचक सर्वनाम शब्द है। क्लियर हो गया। इसी प्रकार पत्तो शब्द का लिंग क्या है? अब आपको मालूम होना चाहिए पत्ता और पत्तो दो अलग अलग चीज है। अगर वो पत्ता कहता है हिंदी में, छत्तीसगढ़ी में इसे पाना कहते हैं या इसे पतई कहते हैं या इसे पान कहते हैं, तभी तो परसा पान कहते हैं, सरई पान कहते हैं, बघना पान कहते हैं। इसी प्रकार पाना पतई, है ना, कि इसको अब हिंदी में पत्ता है जिसे हम इस रूप में छत्तीसगढ़ी में जानते हैं, लेकिन अगर वो पत्तो कहता है तब हम इसको कहते हैं बहू को। अब बहू जो है वो स्त्रीलिंग है, तो क्या लिखेंगे? पत्तो शब्द स्त्रीलिंग का शब्द है या पत्तों में स्त्रीलिंग शब्द है। क्लियर हो गया। ये भी आपके दो नंबर के, तो सोचने वाली बात है कि बिल्कुल छोटा छोटा सा है और ये दो नंबर का अंक आपको देता है। अगर इस तरह आपने उसको लिखा तो सबसे ज्यादा अंक आपको मिलेंगे। अब देखिए जाथन में कौन सा वचन है, अब ध्यान रखिएगा। जब आप ध्यान देखेंगे तो छत्तीसगढ़ी भाषा के अंतर्गत किसी भी क्रिया के मूल धातु शब्द में, जैसे कि खा है, जा है, ऐसे क्रिया के मूल धातु शब्द में यदि प्रेजेंट टेंस में हम ता ते ती बनाते हैं ना, वैसे ही छत्तीसगढ़ी भाषा में भी त जुड़ जाता है। इसलिए जाता जाते जाति से जात बन जाता है। खात, लिखत, पढ़त, उठत, बैठत, ऐसे शब्द का निर्माण होने लगता है। अब वर्तमान काल की सहायक क्रिया में हम क्या करते हैं, हम लगा देते हैं है, हूं और हो। छत्तीसगढ़ी में आओ, अस और ए लगा देते हैं। इस तरह देखा जाए तो हम क्या कहते हैं, जात हन, ठीक है ना, जात हन। अब ये बहुवचन शब्द है, ठीक है ना, जैसे कि जात हस कह रहा है मतलब जाते हो, ठीक है ना। इसी प्रकार जात हौ कह रहा है मतलब जाता हूं, और इसी प्रकार जात हन कहते हैं तो बहुवचन में जाते हैं हो जाता है। क्लियर हो गया। ध्यान समझिएगा अब क्या होता है।
बघेलखंडी और बुंदेली के प्रभाव पड़ने की वजह से किसी भी क्रिया के मूल धातु शब्द में त, जुड़ा हुआ त और उसकी सहायक क्रिया ह जब दोनों मिलती है तो थ उच्चारण होने लगता है। इसलिए जिस तरह की मात्रा है, अब ह है तो थ बन जाता है, इसलिए जात ह से जाथौ बोलते हैं, जात हस से जाथस बोलते हैं और जात हन से जाथन बन जाता है कि हम लोग जाते हैं तो हमन जाथन, तो इसमें क्या बन जाएगा आपका, बहुवचन हो जाएगा, ठीक है ना। अब यहाँ पर अगर आप चाहें तो जैसे मैंने पहले बताया था कि जाथन को लिख दिया और बगल में बहुवचन शब्द, या आप वन लाइनर में लिखना चाहें तो कह सकते हैं जाथन में बहुवचन शब्द है या जाथन बहुवचन शब्द है, ठीक है। छत्तीसगढ़ी बछर किस तत्सम शब्द से बना है? अब देखने वाली बात है कि छत्तीसगढ़ी में वर्ण रूपांतरण को आपको याद रखना होगा कि वह जो है कन्वर्ट हो जाता है ब में, स कन्वर्ट हो जाता है हमारे लिए छ में, इसलिए वत्सर जो शक संवत्सर कहते हैं, तो छत्तीसगढ़ी बछर शब्द किस तत्सम से बना है, यानी कि यहाँ पर आपका वत्सर से बना है, ठीक है ना। अगर देखा जाए तो हम क्या कहेंगे, छत्तीसगढ़ी बछर वत्सर तत्सम शब्द का रूप है, या कह सकते हैं तत्सम शब्द वत्सर का छत्तीसगढ़ी रूप बछर है। और इस तरह अगर आप आंसर को कंप्लीट रूप में लिखते हैं तो दो में पूरे दो अंक आपको दिए जाएंगे। बांस के पतले टुकड़े को छत्तीसगढ़ी में क्या कहते हैं? अब देखने वाली बात है बेटा कि यहाँ पर हिंदी में तत्सम का तद्भव परिवर्तन या तद्भव का तत्सम रूप लिखने के लिए देता है, देशज शब्द लिखने के लिए देता है। अब यहाँ पर छत्तीसगढ़ी के अंदर उन्हीं चीजों को प्रश्नोत्तरी के माध्यम से पूछ लिया है, ठीक है। अब इसी प्रकार जो छत्तीसगढ़ी के अंदर शब्दकोश होता है, शब्दकोश जिसमें हम रिलेटिव नेम्स पढ़ते हैं, फ्रूट्स, वेजिटेबल, फ्लावर्स नेम पढ़ते हैं, animals name, birds name, insects name, है ना, किचन आइटम पढ़ते हैं, ठीक है ना, ऑर्नामेंट्स पढ़ते हैं, ये सारे छत्तीसगढ़ी के शब्दकोश है, वर्ड डिक्शनरी। इसके अलावा छत्तीसगढ़ी के हम सारे विशेषण, संज्ञा, क्रिया, सर्वनाम सभी चीजों को पढ़ते हैं। अब देखने वाली बात हो जाती है कि अगर हम हुदरना कहते हैं, कोचकना कहते हैं, ठीक है ना, ये सारे शब्द हमारे क्रिया के हैं। अगर सुघर, नीक, गजब, चुक चुक कहते हैं तो ये विशेषण का शब्द है। इन्हीं शब्दों को हिंदी में क्या कहा जाता है, जहां इसका भंडारण है उसे ही शब्दकोश कहा जाएगा। उसी शब्दकोश के अंदर से अब यहाँ पर प्रश्न पूछा है कि बांस के पतले टुकड़े को छत्तीसगढ़ी में क्या कहते हैं। तो जब एक खपरेल का घर बनाया जाता है तो खपरेल का घर बनाते हैं तो बांस की जो पतली पतली स्ट्रिप्स होती है उसको लगाया जाते हैं, तो छत्तीसगढ़ी में उसे कीमचील कहा जाता है, या उसे कई लोग कहते हैं कमचील, है ना, तो किमचिल भी कहते हैं और कई लोग उसके उच्चारण में उसे कमचिल के नाम से पुकारते हैं। ठीक है, तो आप उत्तर क्या लिखेंगे? बांस के पतले टुकड़े को छत्तीसगढ़ी में कमचिल कहा जाता है। ठीक है ना, बांस के पतले टुकड़े को छत्तीसगढ़ी में कमचिल कहा जाता है। इतना आपको लिखना पड़ेगा क्योंकि ये भी आपके क्या है, आपके प्रश्न जो पूछे गए हैं, जो एक नंबर का है और इस एक नंबर के लिए आपको पूरा लिखना होगा। ठीक है, अब दिया है आपका एक ही चीज का दूसरा रूप। ठीक है, देखिए यहाँ पर क्या बेट पूछा था बेटा, इसमें आपको क्या पूछा था, वचन पहचानने बोला था। अब देखिए यहाँ पर क्या कह रहा है, यहाँ पर आपको कह रहा है एक वचन से बहुवचन में बदलना है। ठीक है, दूसरी बात ध्यान रखिएगा कि छत्तीसगढ़ी बोली के अंतर्गत वचन परिवर्तन करने के लिए हम कुछ उपसर्गों का और कुछ प्रत्ययों का प्रयोग करते हैं। अब सभी को पता है कि उपसर्ग का प्रयोग पहले जोड़ा जाएगा और प्रत्यय का प्रयोग बाद में जोड़ा जाएगा। ठीक है, तो मन, लोक, लोगन, पंच, पंचन, च, इसी प्रकार देखा जाए तो हमारे लिए ये सारे शब्द हैं जो हमारे लिए आपके झन शब्द हैं, ये सब प्रत्यय के तौर पर जुड़ेंगे। उपसर्ग के तौर पर ढेर, बहुत, खूब, गंज, अब्बड़, ये ऐसे शब्द हैं जो एज अ प्रीफिक्स आपको जुड़ेगा और बहुवचन का निर्माण होगा। अब सभी को पता है, ध्यान रखिएगा, यहाँ पर आपको सिर्फ ये कह रहा है एक वचन से बहुवचन बदलना है, आपको बांधा नहीं है कि निम्न उपसर्ग का प्रयोग करके वचन बदलिए, या ये नहीं कहा है कि निम्न प्रत्यय के प्रयोग से वचन परिवर्तन कीजिए। आपको सिर्फ कहा है एक वचन से बहुवचन बदलना है। अब जैसे टूरा कह रहा है, अब सभी को पता है कि अगर मैं उसमें मन लगा दूं तो बन जाएगा टूरा मन, तो ऐसा लिखना ही नहीं है क्योंकि सही होकर भी सही नहीं होगा, नंबर काटा जाएगा। ठीक है, दूसरा <coughs> चूंकि यहाँ आपको परिवर्तन करना है, बंधन नहीं है, इसलिए आप किसी भी रूप का इस्तेमाल कर सकते हैं। तो अब क्या लिखेंगे, यहां लिखेंगे जैसे कि टूरा, अगर देखिए <coughs> इधर लिख दिया एक वचन, ठीक है, और इधर लिख दिया बेटा बहुवचन। ठीक है, दो लाइन दिया जाएगा इसके लिए भी, क्योंकि दो अंक का है, मतलब आधा आधा नंबर चारों विकल्प में है। अब यहां लिख दिया जैसे कि टूरा, है ना, आपने क्या लिख दिया, टूरा मन। यदि आप चाहते हैं, है ना, तो यहां पर टूरा बीच में च लगा दिया, यहां पर फिर लिख दिया टूरा, तो टूरा च टूरा भी लिख सकते हैं, या टूरा लिख सकते हैं, या जम्मो टूरा लिख सकते हैं, या सब्बो टूरा लिख सकते हैं। ठीक है, इसी प्रकार सेकंड नंबर में आप कर सकते हैं, जैसे लाड़ू, तो लाड़ू मन या लड़ुअन कह सकते हैं, खेत है तो खेत मन या जम्मो खेत या सब्बो खेत कह सकते हैं। इसी प्रकार लइका है तो लइकेच लइका लिख सकते हैं, या जम्मो लइका और उसी प्रकार लिख सकते हैं बहुत लइका, या फिर आप कह सकते हैं लइका मन, जो आपको निश्चित लगता है। लेकिन ध्यान रखिएगा सबसे ज्यादा ये दोनों हैं जो मान्य माने जाते हैं बहुवचन परिवर्तन में, सबसे ज्यादा हमारे द्वारा इसका ही प्रयोग किया जाता है। तो लइका है तो लइका मन लिख सकते हैं, लइकेच लइका लिख सकते हैं, खेत है तो जम्मो खेत, सब्बो खेत या खेत मन लिख सकते हैं, ठीक है। अब लिख रहा है क्वेश्चन अगला कि राम लिखत रहीस, इसमें कौन सा काल है। देखिए टेंस से मैं देखूं तो दो प्रकार के प्रश्न पूछे गए हैं, जैसे कि आप कह सकते हैं कि कौन सा काल है, वैसे भी यहाँ पर भी पूछा गया है कि राम लिखत रहीस, मतलब आप ये मान के चलिए वचन परिवर्तन, लिंग परिवर्तन, सर्वनाम का शब्द, संज्ञा शब्द और अब काल, ये आपके सिलेबस में ज्यादातर पूछा जा रहा है। और ये वन लाइनर जैसा है, राम लिखत रहीस वाक्य कौन सा काल है। अब लिखत रहीस है ना, मतलब कि लाम राम लिख रहा था, तो आप क्या लिखेंगे इसको, लाम राम लिख रहा था, तो ये हमारे लिए अपूर्ण भूतकाल का उदाहरण हो जाएगा कि राम लिख रहा था, मतलब अपूर्ण भूतकाल का उदाहरण है, ठीक है। अगला देखते हैं छत्तीसगढ़ी शब्द रूपों के कारक बताइए, है ना। अब यहाँ कारक रचना पहचाननी है कि मनखे बर और डोकरी ला कह रहा है, इसमें किस कारक विभक्ति का प्रयोग है। दो नंबर का है, मतलब ईच वन ऑप्शन है वन मार्क्स, ठीक है। अब यहाँ पर उत्तर कैसे लिखेंगे, यहाँ पर लिख देंगे हम क्या, ऑप्शन नंबर एक मनखे बर, ठीक है ना, मनखे बर यानी कि बर, खातिर, लेखे, लाने, वास्ते, है ना, इसी सभी का प्रयोग जो है वो डेटिव केस यानी कि संप्रदान कारक के लिए होता है। लइका बर फुग्गा बिसाबो, है ना, तोर खातिर मैं मरे जाता हूँ कहता है, है ना, लइका के खातिर कहता है, लइका बर कहता है, है ना, तोर वास्ते, तोर लाने कहता है, ये सभी हमारे संप्रदान कारक है। तब आप क्या लिखेंगे यहाँ पर, यहाँ लिखेंगे संप्रदान कारक, ठीक है। अगर यहाँ पर दूसरा लिखते हैं, ठीक है ना, दूसरा लिखते हैं जैसे कि डोकरी ला, डोकरी ला। अब देखने वाली बात है कि एला, ओला, मोला, तोला, जेला, है ना, ये सभी हमारे लिए इसको, उसको, मुझको, तुझको के प्रयोग के लिए इस्तेमाल किया जाता है। इसी का एक पक्ष और है जो बिलासपुर के क्षेत्र में प्रयोग होता है, जिसे हम का कहते हैं, एका, ओका, मोका, तोका। ये हम किसके लिए इस्तेमाल करते हैं, कर्म के तौर पर, ठीक है ना। अगर कहते हैं डोकरी ला मतलब कि बूढ़ी महिला को, इसलिए यह हमारे लिए कर्म कारक हो जाएगा, ठीक है। इस तरह आपको उत्तर लिखना होगा, दो लाइन है तो। हालांकि इधर के लाइन आपके पूरे छूट जाएंगे, उससे कोई मतलब नहीं है, पर दोनों लाइन को कंप्लीट करना जरूरी है। <coughs> चलिए।
अब इसी प्रकार आपके विकारी शब्द से प्रश्न पूछ लिया, इसमें उसने विकारी शब्द में से संज्ञा डाला, सर्वनाम डाला, वचन, क्रिया, सॉरी संज्ञा, सर्वनाम, वचन और लिंग से संबंधित प्रश्न और काल से संबंधित प्रश्न जो है वो पूछा जा रहा है। इसलिए ध्यान रखिएगा कि आपके विकारी शब्द और अविकारी शब्द को बहुत अच्छे से आपको ध्यान में रखना है। अब बारी आती है उपसर्ग प्रत्यय की। छत्तीसगढ़ी में पाठ्यक्रम के परिवर्तन से पहले कभी इस टॉपिक को मेंशन नहीं किया था। इवन आपका जो संज्ञा, सर्वनाम, इसको पूछने की बात है ये, और आपका टेंस से संबंधित प्रश्न पूछने की बात है, ये भी 2017 से पहले कभी नहीं आया था। लेकिन 2018 के बाद से इन चीजों को स्पेशली क्वेश्चन के माध्यम से पूछा जा रहा है। पहले व्याकरण में केवल क्या पूछता था, हिंदी शब्द का छत्तीसगढ़ी समानार्थी, छत्तीसगढ़ी शब्द का हिंदी समानार्थी, वचन परिवर्तन, लिंग परिवर्तन और समास पहचानने देता था। इसके बाद छत्तीसगढ़ी प्रशासनिक का हिंदी, हिंदी प्रशासनिक का छत्तीसगढ़ी परिवर्तन, और साथ ही देता था साहित्यकार और उसकी रचनाएं, और दो तीन प्रश्न आपकी बोली भाषा, भाषा परिवार से होते थे। परंतु अब व्याकरण के हर एक पक्ष को दो दो नंबर का, एक एक नंबर का स्थान दे रहा है। यानी अब इसके जो सिलेबस के अंदर जितनी चीजें इसने मेंशन करी है सभी से प्रश्न पूछा जा रहा है। उसी सिलेबस के अकॉर्डिंग अब बारी आती है उपसर्ग और प्रत्यय की। उपसर्ग और प्रत्यय की बात की जाए, जैसे कि ऐन उपसर्ग लगाकर छत्तीसगढ़ी के दो शब्द बनाइए। अब देखिए, हिंदी में हम आइन बोलते हैं, हिंदी में हम क्या बोलते हैं, आइन। और यह कैसा प्रत्यय है, स्त्री सूचक प्रत्यय है, जिसका प्रयोग पुल्लिंग शब्द को स्त्रीलिंग में बदलने के लिए इस्तेमाल करते हैं। शर्मा से शर्माइन, मिश्रा से मिश्राइन, पांडे से पंडेआइन, ठाकुर से ठकुराइन कहते हैं। छत्तीसगढ़ी में वर्ण रूपांतरण होते हैं, कभी लघु को दीर्घ, दीर्घ को लघु में प्रोनाउंसिएशन करते हैं, इसलिए आइन नहीं बल्कि ऐन का प्रयोग है। अब ध्यान रखिएगा, यहाँ पर कह रहा है स्पेशली छत्तीसगढ़ी के दो शब्द बनाइए, तब आप यहाँ पर शर्माइन नहीं लिख सकते, आप उसको अपभ्रंशित करके सरमईन लिखेंगे, पंडियाइन लिखेंगे, ठकुराइन लिखेंगे, ललाइन लिखेंगे, साहिबाइन लिखेंगे, ठीक है ना। तो यहाँ पर छत्तीसगढ़ी के शब्द का प्रयोग करना है। अब इसका प्रयोग तो है, इसी प्रकार अगर कहते हैं तो आप एक मूल धातु शब्द प्रयोग करें, जैसे कि हिंदी की तरह अगर ऐन उपसर्ग लिख दिया, अंडरलाइन कर दिया, अब यहाँ पर हम अमटईन लिखेंगे, ठीक है ना। इसी प्रकार आप लिख सकते हैं जैसे कि बिसरईन लिख सकते हैं और उसी प्रकार धुंगियाइन लिख सकते हैं, लेकिन बोला कितना है, केवल दो, है ना। तो आप अमटईन, बिसरईन, धुंगियाइन कह सकते हैं, सरमईन, मिसरईन कह सकते हैं, उसका प्रयोग जो है वो कर सकते हैं। दूसरा दिया है आड़ी प्रत्यय लगाकर छत्तीसगढ़ी के दो शब्द बनाइए। अब हिंदी में अगाड़ी पिछाड़ी कहते हैं, पनवाड़ी कहते हैं, तो हिंदी में हम आड़ी प्रत्यय का प्रयोग जो है वो करते हैं। इसी तरह खिलाड़ी है, है ना। इसका प्रयोग छत्तीसगढ़ी में हम उसी रूप में कर सकते हैं, या हम देखते हैं जैसे हमारे पास अगर शब्द हिंदी के हैं तो अपभ्रंशित करके लिख सकते हैं। यदि आपके पास पर्टिकुलर छत्तीसगढ़ी का कोई शब्द है तो उसको वहां पर इस्तेमाल जो है वो किया जाएगा। तो अगर आड़ी कहता है तो अगाड़ी पिछाड़ी कह सकते हैं, खिलाड़ी कह सकते हैं, ठीक है ना, इसका इस्तेमाल जो है किया जाएगा। तो बिल्कुल इसी तरह यहाँ पर लिख दिया आड़ी, ठीक है ना। अब यहाँ लिख दिया अगाड़ी और इधर लिख दिया आपने पिछाड़ी, ठीक है ना। तो अगाड़ी पिछाड़ी लिखकर आप इसको जो है वो उपसर्ग प्रत्यय का प्रयोग कर सकते हैं। किसी भी प्रकार से इसको अंडरलाइन करने की, इसको अंडरलाइन करने की नीड नहीं है, मतलब आपको उन चीजों को अंडरलाइन नहीं करना है। तो ध्यान रखिएगा, केवल अगर हम प्रयोग करेंगे तो यहाँ पर अंडरलाइन करेंगे और यहाँ पर हमारे लिए कुछ भी करने की आवश्यकता नहीं है। क्लियर होगा बेटा। अब आते हैं अगले क्वेश्चन की ओर, शब्द निर्माण, ठीक है। सबसे बड़ा हिस्सा सीजीपीएससी में सबसे बड़ा हिस्सा ये टॉपिक रखता है, जहां 10 नंबर का, अभी कभी 8 नंबर का प्रति वर्ष क्वेश्चन नंबर 1 के माध्यम पूछा जाता है। क्वेश्चन नंबर 1 के दो हिस्से हैं, क्वेश्चन नंबर 1 में क और ख, कभी कभी प्रश्न 1 और प्रश्न 2 भी कह देता है, और सबसे पहला क्वेश्चन होता है जहां दो प्रकार के प्रश्न होते हैं। निम्न हिंदी शब्दों का छत्तीसगढ़ी समानार्थी शब्द लिखिए या निम्न छत्तीसगढ़ी शब्दों का हिंदी समानार्थी लिखिए, तो यहाँ पर आपको लिखना होगा। अब जैसे देखने वाली बात है कि 1 2 3 4 5 और कितने नंबर का है, 5 नंबर का है, तो प्रत्येक विकल्प पर आपका 1 नंबर है। अगर यहाँ पर 10 दे दिया गया है और 5 नंबर का है, मतलब प्रत्येक विकल्प आपके आधे नंबर के हो जाएंगे। अगर 4 नंबर का है और 4 विकल्प है तो एक एक नंबर सभी विकल्प में होंगे। यदि 8 विकल्प है और 4 नंबर का है तो प्रत्येक विकल्प में केवल आधे आधे अंक दिए जाएंगे। दूसरी बात, यहाँ पर हम उन शब्दों को लिखेंगे जो हिंदी छत्तीसगढ़ी शब्दकोश जो मानक वर्तनी के अनुसार छत्तीसगढ़ शासन जिसको प्रमाणित करती है, है ना। तो मानकीकरण करने के बाद जो राजभाषा आयोग ने प्रकाशित की है जिन किताबों को, जिसे छत्तीसगढ़ शासन ने मान्य किया है, हम उन्हीं शब्दों को लेकर चलेंगे। यही वजह है कि जब हम प्री के भी एग्जाम में होते हैं ना, तो छत्तीसगढ़ शासन जिसको मान्य मानता है हम उसको लिखेंगे। क्यों है इसके पीछे कारण कि छत्तीसगढ़ राज्य जितने राज्य की सीमा को छूता है, सबसे पहले वह हर राज्य में एक ही शब्द के लिए अलग-अलग प्रकार के प्रयोग किए जाते हैं। जैसे कि गुआवा, जिसे हम अमरूद कहते हैं, ठीक है ना, शिक्षित वर्ग का व्यक्ति अमरूद कहता है, लेकिन छत्तीसगढ़ प्रचलन के अंदर उसे कोरबा के क्षेत्र में, जांजगीर की तरफ, दुर्ग की तरफ आप उसे बीही कहते हैं।
लेकिन रायपुर परिवेश में अगर आप आते हैं तो यहाँ उसी को ही जामफर कहा जाता है, जबकि जामफर कोरबा के क्षेत्र में जम्बू प्लम यानी कि जो जामुन होता है उसको कहा जाता है। इसलिए जिसके लिए जो शब्द शासन निर्धारित करती है हम उसे लेकर चलेंगे। हमर कति तो इसमें कथें, ये वाला काम यहाँ पर चलेगा नहीं, क्योंकि नंबर काट दिया जाएगा। ठीक है, तो ध्यान रखेंगे। जैसे कि यहाँ पर आपको विकल्प दे दिया, अब यहाँ पर मान लीजिए पांच अंक का है तो आपको तीन लाइन दे देगा। क्यों? क्योंकि वन लाइनर है। अब आपको यहाँ पर मान लीजिए तीन लाइन देता है, ठीक है ना, तीन लाइन देता है, तो यहाँ पर आप क्या करेंगे, यहाँ पर आप उत्तर लिखेंगे, ठीक है ना, उत्तर एक, ठीक है ना, यहाँ पर आप लिख दीजिए दो, यहाँ लिख दिए तीन, यहाँ लिख दिए चार और यहाँ कर दिए पांच, ठीक है ना। अब यहाँ पर अगर आप लिखते हैं जैसे कि बरगद, है ना, तो छत्तीसगढ़ी में उसे बड़ कहते हैं या छत्तीसगढ़ी में उसे क्या कहता है, बर कहते हैं, और ब्रैकेट में आप बड़ भी लिख सकते हैं, बड़ के पेड़, है ना, या बर के पेड़, है ना, तो बरगद को कहते हैं बड़, नीलकंठ को कहते हैं टेहर्रा, तरबूज को कहते हैं कलिंदर, इसी प्रकार बहू को कहते हैं पत्तो, या आप लिख सकते हैं बहुरिया, चमगादड़ को कहते हैं चमगेदरी, है ना, चमगेदरी, ठीक है, या इसे गिदराइल के भी नाम से पुकारा जाता है। उसी प्रकार गौरैया है तो इसके लिए हम लिखते हैं बामहन चिरई, ठीक है। शुक्ल पक्ष है तो अंजोरी पाक, दोपहर है तो मंझनिया लिखते हैं। इसी प्रकार अगर आपका बगुला है तो कोकड़ा लिखते हैं, नमक है तो नून लिखते हैं। क्लियर हो गया? ठीक, चलिए देखिए इसी प्रकार थकावट है, थकावट है तो छत्तीसगढ़ी में थकासी कहा जाता है। इसी प्रकार आखिरी है तो अंत मा या छेदा मा कहते हैं। संशय है तो छत्तीसगढ़ी में इसे कहा जाता है संसो। और माँ के लिए छत्तीसगढ़ी में अम्मा तो हम बोलते हैं, माँ को हम अम्मा तो कहते हैं, पर छत्तीसगढ़ी के लिए माँ को हम महतारी के नाम से ज्यादा बोलते हैं या हम इसे दाई के नाम से पुकारते हैं, ठीक है ना। शुद्ध है तो आरुग कहा जाता है, जिद्दी है तो जकहा भी कहते हैं, ठीक है ना। इसी प्रकार जिद्दी है तो आप मुड़पेलवा भी कहते हैं, जिद्दहा भी कहते हैं। पैतृक है तो पुरखौती कहा जाता है। संतानहीन है तो बकठा और बकठी, है ना, ठड़गा और ठड़गी। इसी प्रकार जबरन है तो बरपेलई कहते हैं। अब इस रूप में अगर देखा जाए तो पांच नंबर का प्रश्न है, जहां हिंदी को छत्तीसगढ़ी में और छत्तीसगढ़ी को हिंदी में लिख रहे हैं। अगर पांच में से आपने केवल तीन को सॉल्व किया है तो पांच में केवल आपको तीन अंक ही मिलेगा। इसलिए सबसे ज्यादा chhattisgarhi language में दस नंबर का प्रश्न आपको इस आधार पर पूछा जाता है। अब देखिए उसी का दूसरा रूप कि छत्तीसगढ़ी शब्दों को हिंदी में लिखिए, जैसे कि नवादसी है ना, तो हम क्या लिखेंगे, कफन। झुनगा है तो हम लिखेंगे बरबट्टी का बीजा, लेवना है तो लिखेंगे मक्खन। इसी प्रकार भिंदोल है तो बड़ा मेढक, बैगेट में हम लिख सकते हैं टोड़, कुसियार है तो हम लिखेंगे गन्ना। इसी प्रकार परेवा है तो कबूतर, हुरडरा है तो हम कहते हैं इसको क्या, इसको कहा जाता है भेड़िया। कोटरी छोटी हिरण को कहते हैं, लुगरा साड़ी को कहते हैं, तस्मई खीर को कहा जाता है। तो वन लाइनर है, तो जैसे मैंने लिखने के लिए बताया कि अगर पांच विकल्प दिए जा रहे हैं, तीन लाइन का है, तो यहाँ पर वन टू थ्री फोर फाइव कहेगा और इसमें उतारेंगे बेटा, जैसे कि यहाँ पर लिख दिया नवादसी, तो बगल में लिखेंगे आप कफन, ऐसे इन चीजों को उतारिएगा। जैसे कि परेवा कह रहा है तो यहाँ पर उतारिएगा कबूतर। तो यहाँ पर आपका जो आंसर राइटिंग है बहुत क्लियर नजर आता है, खूबसूरत नजर आता है। मैंने हमेशा बोला कि जो वन लाइनर होगा, जैसे कि आपका कहा था ना कि तीन घंटा ले पानी बरसत है में कौन सा काल है, अब वहां पर सेंटेंस को पूरा उतारिए कि तीन घंटा ले पानी बरसत है वाक्य में अपूर्ण वर्तमान काल है। लेकिन वहां पर जब आप इसकी बात कर रहे हैं तो यहाँ पर आपको विकल्प को लिखना होगा। यदि आप वहां पर नहीं लिखना चाहते पूरे सेंटेंस को, तो आप जो एक लाइन दिया गया होगा वहां लिख देंगे अपूर्ण वर्तमान काल, तो वो भी चलेगा। लेकिन जब आपका विकल्प वाला होगा ना इस तरह का, तो यहाँ पर आपको आंसर जो है ऑप्शन को उतारने के बाद में उसके बगल में आपको उत्तर लेखन करना होगा। जैसे टिप टिप है, है ना, तो हम कह सकते हैं आपके बहुत ज्यादा भरे हुए स्थिति। इसी प्रकार कोचई है तो अरबी को कहते हैं, पताल टमाटर है, बोईर एक प्रकार का फल है, आनी बानी मतलब कि भिन्न भिन्न प्रकार का, हरहिंछा मतलब स्वच्छंद अवस्था, टकरहा मतलब आदि जो अभ्यस्त है, इसी पर खरसी कंडे का चूरा है, और हरहुन जल्दी पकने वाली फसल को हरहुन कहते हैं जो बहुत जल्दी होता है, ठीक है ना। उसी प्रकार देखा जाए, अब यहाँ पर दिया है बरा बरी, कोहरा और कुहिरा में अंतर समझाइए। अब ये समुच्चारित शब्द है, अब ये समुच्चारित शब्द है, एक नंबर इसमें, एक नंबर इसमें, यानी कि आधा आधा करके चार हिस्सों में बांटा गया है। अब सबसे पहले यहाँ पर क्या लिखेंगे, उत्तर लिखेंगे, ठीक है ना। यहाँ लिख दिया बरा और यहाँ लिख दिया बरी, ठीक है ना। आपने इसको नंबर वन कर दिया। अब बरा क्या होगा, उड़द दाल से बना हुआ एक पकवान, बरी उड़द की बनी हुई एक प्रकार की सूखी सब्जी, ठीक है। इसी प्रकार दूसरा यहाँ लिख दिया, जैसे कि आपका कोरहा है ना, कोरहा, ठीक है ना, और यहाँ पर लिख दिया कुहिरा, ठीक है ना। आप क्या लिखेंगे, कोरहा माँ की गोद में रहने वाला बच्चा, और कुहिरा है तो धुआं को, है ना। यहाँ पर आपने उसके अंतर को स्पष्ट कर दिया, ठीक है। यहाँ पर किसी प्रकार का वाक्य प्रयोग पूछा नहीं जा रहा है, केवल अंतर स्पष्ट करना है, मतलब उसके आंसर को लिखना है, ठीक है। अब देखिए इसी का दूसरा पहलू, इसी का दूसरा पहलू कि निम्न समुच्चारित शब्द का अर्थ भेद स्पष्ट कीजिए। अब यहाँ पर केवल शब्द दे दिया है, यहाँ पर बता दिया है कि ये समुच्चारित शब्द है, इसका भी आंसर कैसे होगा, जैसे कि यहाँ पर कह दिया ओलियाना, ठीक है ना, और यहाँ पर कर दिया ओलिहाना। तो हम कैसे लिखेंगे, ठीक है ना, आंचल में किसी सामान को लेकर दोनों किनारे पर खोच लेना ओलियाना है, या आंचल में समेटना, ठीक है ना। और ओलिहाना जानवरों को गौशाला में भीतर करना। इसी प्रकार लिख सकते हैं यहाँ पर गर्रा, ठीक है ना, तो गर्रा है हमारे लिए तूफान, और अगर वो गोर्रा कहता है, ठीक है ना, तो गोर्रा को चक्र कहा जाता है, ठीक है ना, गोर्रा को क्या कहते हैं, चक्र कहते हैं, ठीक। तो इस प्रकार आपको यहाँ पर अर्थ भेद को स्पष्ट करना होगा, क्योंकि दो लाइन आपको यहाँ भी दिया जाएगा, ठीक है। अब है पोखरा किसे कहते हैं, ठीक है ना। अब देखिए यहाँ पर फिर कंफ्यूजन कि पोखरा के यहाँ पर दो अर्थ हैं। एक तो छोटी तालाब जो होती है ना उसको भी पोखर कहते हैं, पोखर को छत्तीसगढ़ी में पोखरा कहते हैं, और कमल का जो बीज होता है उसे भी पोखरा कहते हैं। अब यहाँ पर कह सकते हैं कि छत्तीसगढ़ के अंदर पोखरा कमल के बीज को तथा छोटे तालाब को भी कहा जाता है। क्लियर हो गया। इसी प्रकार छत्तीसगढ़ी में खातिर शब्द का प्रयोग किस रूप में होता है, अर्थ सहित बताइए। तो आपको क्या लिखना पड़ेगा कि छत्तीसगढ़ी भाषा बोली में खातिर शब्द का प्रयोग संप्रदान कारक के तौर पर किया जाता है। उदाहरण, लइका के खातिर ददा बिहनिया ले खेत में बूता करत है, ठीक है ना। इस तरह आप उसके आंसर डिफाइन करेंगे। ये भी आपके दो नंबर का है, ठीक है। एक नंबर आपके उसके डिफाइन करने में और एक नंबर उसके एग्जाम्पल देने में, ठीक है। अब कभी-कभी ऐसा होता है कि एक साथ चार पांच प्रश्न दे दिए जाते हैं और उनके अंकों को एक साथ लिख दिया जाता है। जैसे हिंदी पत्रकारिता से, ठीक है ना, साहित्यकारों से, हिंदी साहित्य के काल विभाजन से प्रश्न पूछे जाते हैं। वैसे ही यहाँ पर सभी चीजों को मिलाकर एक जगह प्रश्न दे दिया जाता है और नीचे में उसके लिए लाइन छोड़ दिए जाते हैं। अब सोचने वाली बात है कि एक दो तीन चार पांच विकल्प दिया है, पांच प्रश्न दिए हैं और दस नंबर का है। पांच प्रश्न है जो केवल दस नंबर का है, मतलब प्रत्येक प्रश्न में दो नंबर है, ठीक है। अगर यही दस प्रश्न होते तो प्रत्येक प्रश्न में एक एक अंक होता। अब नीचे दे देगा आपको पांच लाइन, क्योंकि पांच प्रश्न है तो आपको वन लाइनर है, इसलिए पांच लाइन दे दिया। अब यहाँ पर आप उत्तर लिखेंगे। जिस उत्तर को आप लिख रहे हैं ऊपर नीचे अगर कर रहे हैं तो नंबर सही डालना जरूरी है, क्योंकि आप लोग कभी-कभी पूरा सेंटेंस नहीं उतारते हैं, केवल नंबर को लिखते हैं। जैसे कि मैंने बताया पूर्ण वर्तमान काल, अब आपने वहां पर अपूर्ण वर्तमान काल जो है वो क्वेश्चन नंबर थ्री है और सबसे पहले आपने उसको लिखा और आपने वहां पर अगर वन कर दिया तो वो थ्री नंबर का जो क्वेश्चन है वो वन नंबर का हो जाएगा। तो ऐसे मिस्टेक आपको करने नहीं है। तो जो अगर आप बिल्कुल शॉर्ट फॉर्म में लिखना चाहते हैं तो उसमें प्रश्न का जो अंक है वो सही होना जरूरी है। जैसे ये लइका हमर है, वाक्य में किस शब्द भेद का वाचक है? मतलब देखिए यहाँ पर कह रहा है ये, ठीक है ना, ये लइका हमर है, इसमें ये किस शब्द को बता रहा है? तो ध्यान समझिएगा, यहाँ पर आपको एक एग्जाम्पल अब किसका दिया है, क्या ये संज्ञा का एग्जाम्पल है, क्या ये वचन का है, क्या सर्वनाम का है, क्या जेंडर का है, ये दिमाग लगाना है। तो हिंदी में देखेंगे कि ये लड़का हमारा है। अब ये लड़का हमारा है, इसमें हम अगर हम ये की बात करते हैं तो सर्वनामिक शब्द है, तब आप सेंटेंस क्या लिख सकते हैं, ये लइका हमर है, वाक्य में ये सर्वनाम का शब्द है, ठीक है ना। अब बहुत ज्यादा डिटेल करने की जरूरत नहीं है कि सर्वनाम में निश्चित है कि अनिश्चित है। अब देखिए क्यों बोल रही हूं, क्योंकि यही ये शब्द है जो सर्वनाम में आपका अन्य पुरुष में भी आता है और निश्चयवाचक में भी आता है, ठीक है ना। अब हालांकि इस सेंटेंस में निश्चित कि ये हमारा लड़का है, ये निश्चित है, डेफिनेट प्रोनाउन है, लेकिन जहां कंफ्यूजन क्रिएट होने लगे ऐसा प्रयोग ना करके बेहतर है कि हम ये लिख दें कि क्वेश्चन नंबर वन कि ये शब्द सर्वनामिक शब्द है। ये भी कर सकते हैं कि क्वेश्चन नंबर वन का आंसर लिखा कि ये सर्वनाम शब्द का वाचक है, या आप लिख सकते हैं ए लइका हमर है वाक्य में ये सर्वनामिक शब्द का वाचक है, ठीक है। तुम मेरे लिए क्या कर सकते हो, इसका छत्तीसगढ़ी रूपांतरण कीजिए। अब ट्रांसलेशन वर्क के शुरुआती दौर में ऐसे ही क्वेश्चन जो है दिए गए थे, ठीक है ना। तो तुम मेरे लिए क्या कर सकते हो, तो छत्तीसगढ़ी में मालूम होना चाहिए सेकंड पर्सन को तय भी बोलते हैं और ते भी बोलते हैं। रायपुर के क्षेत्र में अधिकांशतः आप सुनेंगे कि ते कर ते कहाँ जाबे, मैं हा जहा, मैं हा खाहा, लेकिन मोस्ट ऑफ पर्सन कहता है तय हर या मैं हर कहते हैं, है ना। तो तुम मेरे लिए, अब ये हमारे लिए संप्रदान कारक है, ये मालूम होना चाहिए। अब देख लीजिए तय मेरे लिए कहता मोर बर, क्या को बोलते हैं काय कर सकते हो, काय कर सकत हस, यानी कि तय मोर बर काय कर सकत हस, ये लिखकर आपका सेंटेंस कंप्लीट हो गया। मृतक के दाह कर्म के तीसरे दिन के स्नान को छत्तीसगढ़ी में क्या कहते हैं? अब ये प्रशासनिक शब्द और पारिभाषिक शब्द में जो हमारे लिए <clears throat> जो शब्दकोश के अंतर्गत की चीजें हैं पूछ रहा है। तो मृतक के दाह कर्म के तीसरे दिन के स्नान को छत्तीसगढ़ी में हम देखें, हिंदी में दशकर्म कहते हैं, हिंदी में दशगात्र कहते हैं, छत्तीसगढ़ी में उसे उस नाम से पुकारा नहीं जाता। छत्तीसगढ़ी में हम दस नहावन, तीज नहावन कहते हैं। हाँ, कोई व्यक्ति कहता दस कर्म मजाबो, दस गात्र के न्योता है, बोलते हैं ना, तो ध्यान रखिएगा कि तीसरे दिन के कार्यक्रम को तीज नहावन कहा जाता है। छत्तीसगढ़ी में अनार के लिए कौन सा शब्द प्रयोग करते हैं? तो छत्तीसगढ़ी में अनार को दड़मी कहा जाता है, ठीक है ना। तो छत्तीसगढ़ी में अनार के लिए दड़मी शब्द का प्रयोग किया जाता है, या छत्तीसगढ़ी में अनार को दड़मी कहते हैं।
ठीक है, छत्तीसगढ़ी में पसिया शब्द किस क्रिया से बना है? अब पसिया यानी कि पेज है ना, अब ये किससे बना है, ये किस क्रिया से बना है? पसाना से, है ना, भात से पानी को, माड़ को अलग करने की जो क्रिया होती पसाना, उसी से बना है हमारे लिए पसिया। ठीक है, तो ये वन लाइनर क्वेश्चन हुए आपके। ठीक, इसी प्रकार देखिए संधि और समास। ठीक, संधि और समास में से प्रश्न की बात की जाए तो हमेशा आपको समास की पहचान करने देता है। एक बार अचानक से उसने प्रश्न पूछा था, परिणाम शब्द का संधि विच्छेद कर उसके प्रकार को भी निर्देशित करें, दो नंबर का। देखने वाली बात है कि जो संधि हम संस्कृत में पढ़ते हैं उसी संधि को हम हिंदी में लाते हैं और उसी हिंदी की संधि को छत्तीसगढ़ी में प्रयोग करते हैं, बशर्ते यह जानते हुए कि छत्तीसगढ़ी भाषा के अंतर्गत वर्ण अक्षर जो है वो बदल जाते हैं। इसलिए अगर संयुक्त अक्षर टूट रहे हैं, वर्ण अक्षर बदल रहे हैं, आप इसको कैसे करेंगे? यहाँ पर उत्तर लिखेंगे जैसे कि परिणाम, ठीक है ना, परिणाम। ठीक है, आप क्या लिखेंगे? जैसे कि परिधन मा आपका नाम है, ठीक है ना, परिधन नाम है, ठीक है ना, परिणाम, ठीक है, परिधन नाम है, ठीक, परिधन नाम से बन गया हमारे लिए क्या? परिणाम, ठीक है ना। यहां पर मेंशन कर देंगे हिंदी और नीचे लिख देंगे परिणाम और यहां मेंशन कर देंगे छत्तीसगढ़ी, ठीक है। और इसी में कौन सा समास हो जाएगा? ये संधि हो जाएगी, यहां पर हो जाएगी हमारी व्यंजन संधि। ठीक है, तो अगर आप लिखें तो बहुत उत्कृष्ट रूप में लिख सकते हैं, क्योंकि संधि विच्छेद भी करना है, उसके प्रकार को भी लिखना है। तो यहाँ पर परिणाम दे रहा है तो परिधन नाम कह रहा है तो परिणाम बना, ठीक है ना, परिधन नाम से परिणाम बना, हिंदी में परिणाम कहेंगे, छत्तीसगढ़ी में परिणाम कहेंगे, और व्यंजन संधि का उदाहरण है। अब दिया है समासिक शब्द के प्रकार बताइए, सिर्फ उसकी पहचान करनी है, दो दो नंबर का। अगर केवल दो दिया है मतलब एक एक है, जैसे चुटकी चुटका बहुव्रीहि समास, रंधनी खोली हमारे लिए तत्पुरुष समास। अब देखिएगा बेटा, यहाँ समास विग्रह नहीं कहा है, तो आप किसी भी प्रकार से समास विग्रह नहीं लिखेंगे कि चटका और चुटकी नहीं लिखेंगे, है ना, परस्पर चुटकी मारना मतलब चिमटना भी नहीं लिखेंगे, रांधे बर खोली नहीं लिखेंगे, तीन बेटा के बाद जन्म लेते जो ये भी नहीं लिखेंगे, लंबा हावे गोड़ जेकर ये भी नहीं लिखेंगे, तिरबेनी तीन नदिया के संगम, ऐसा कुछ भी करने की जरूरत नहीं है। आप अपने दिमाग में उसको समझिए कि वो क्या है, ठीक है ना। जैसे कि तीतरी, अब ये तीतरी है, तीन बेटा के बाद जन्म ले रही है, तो ये हमारे लिए आपकी हो जाती है बहुव्रीहि, और संख्या के आधार पर ये द्विगु। इस प्रकार लमगोड़ी, लंबे पैर हैं जिसके, मतलब कर्मधार है, पंचमेल यानी कि पांच प्रकार की चीजों का मेल है तो द्विगु समास है। त्रिवेणी आपकी जो नदी को संबोधित कर रही त्रिवेणी संगम, इसलिए हमारे लिए ये बहुव्रीहि है। इसी प्रकार अब देखिए अब यहाँ पर जो चीज ली गई है ये आपका मैच द फॉलोइंग है, यानी कि इसके अंतर्गत आपके छत्तीसगढ़ी शब्दकोश और व्याकरण के पक्षों को मिलाया गया है। जैसे कि दईहान, इसमें क्या होता है, मातर की पूजा की जाती है। बारी में क्या लगाते हैं, साग भाजी। फूल के कली को कहते हैं डोहड़ी, और पंचों की बैठक जो होती है उसे गुड़ी, और पंचों की बैठक में जाने वाले को गुड़ीहार। ऐसा आंसर आपको लिखना नहीं है। मैच द फॉलोइंग के लिए भी आपको यहाँ पर चार लाइन दिया जाएगा, ठीक है। आप रफ पेपर पे, क्वेश्चन पेपर पे ये हरकत कर सकते हैं, क्वेश्चन पेपर पे आप ये काम कर सकते हैं। यहाँ लिख दीजिए अ और इधर लिख दीजिए ब, ठीक है ना। अब यहाँ नंबर वन डाल दिए, जैसे कि दईहान, ठीक है, डैश करके लिख दिए मातर, ठीक है। इसी प्रकार यहाँ लिख दिए बारी, तो यहाँ पर लिख दिए साग भाजी, ठीक है ना। इसी प्रकार तीसरे नंबर में अगर फूल कहता है तो यहाँ पर लिख दीजिए डोहड़ू या डोहड़ी, ठीक है ना। और यहाँ लिख दिए गुड़ी, तो आप लिख देंगे यहाँ पर गुड़ीहार, ठीक है। और इस तरह आपके पूरे चार अंक आपको दे दिया जाएगा, ठीक है। तो ये बहुत ही खूबसूरत सा प्रयोग है जिसका इस्तेमाल करके आप पूरा अंक जो है वो ले सकते हैं, ठीक है। मतलब किसी प्रकार से आपको इस प्रकार के रूप उतार के मैं ऐसे मैच कर दूं नहीं करना है, उत्तर लेखन आपको करना है, ठीक है। अब इसी प्रकार है मुहावरा और लोकोक्ति। मुहावरा और लोकोक्ति में भी क्या कहता है, मुहावरे का अर्थ लिखने कहता है, वाक्य प्रयोग अब तक पूछा नहीं है। अब अगर ये तीन अंक का है, मतलब प्रत्येक विकल्प में आपके प्रश्न में एक एक अंक है। अब आप क्या लिखेंगे, जैसे कि उत्तर नीचे दिया है तीन लाइन, इसके बगल में आपको आंसर नहीं लिखना है क्योंकि ये लाइन आपकी खाली हो जाएगी और आप अगर यहाँ सही है तो भी तीन नंबर में केवल डेढ़ नंबर मिलेगा क्योंकि आपने जगह को खाली रख दिया है, ठीक है। तो आप क्या लिखेंगे, जैसे चार के कांधे जाना, ठीक है ना, चार के कांधे जाना। अब यहाँ पर आप बहुत सारे बच्चे ये मेंशन करते हैं कि मैं यहाँ मुहावरा लिख दूं, यहाँ मैं अर्थ लिख दूं, तो ये एक लाइन तो यही खा जाएगा आपका। ऐसा करने की जरूरत नहीं है क्योंकि आपने नीचे उसको लिख दिया है तो दिखाई दे रहा है। चार के कांधे जाना अगर कहता है तो हम कह सकते हैं मृत्यु का श्राप देना, मृत्यु का श्राप देना, ठीक है। इसी प्रकार पक्का लाड़ू भात खवाना मतलब समाज द्वारा दंडित किया जाना। हाथ पियर करना तो अर्थ लिखेंगे वैदिक रीति से विवाह करना। तो केवल आपको अर्थ लिखना है, वाक्य प्रयोग नहीं बोला है, इसलिए किसी भी प्रकार की एक्स्ट्रा राइटिंग वर्क करने की कोई भी जरूरत आपको नहीं है।
अगली बारी छत्तीसगढ़ी कहावतों का हिंदी में अर्थ लिखिए, वहां पर भी हिंदी में ही लिखना है। ये थोड़ी ना कहा है कि इस मुहावरे का छत्तीसगढ़ी में अर्थ लिखिए, कुछ कहा है क्या? नहीं, छत्तीसगढ़ी मुहावरे दे दिए हैं जिसका अर्थ लिखना है, मतलब हिंदी में ही लिखेंगे हम, है ना। दूसरी बात ध्यान रखिएगा, अब कह रहा है छत्तीसगढ़ी कहावतें दे दी गई है जिसका हिंदी में अर्थ लिखना है। एक हाथ खीरा के नौ हाथ बीजा, मतलब बातों को बढ़ा चढ़ाकर बताना। थोरहे के झांझ बहुत के मंजीरा, यानी कि आपका अल्पज्ञ व्यक्ति बहुत ज्यादा प्रदर्शन करता है। कुकुर गंगा जाही तब पत्री ला कौन चाट ही, अयोग्य व्यक्ति का सामर्थ्य प्रदर्शन करना। अंधवा हर लाठी ला एक पैंत गवाथे, मतलब पुनः धोखा नहीं खाना। और ये भी हम इसके बगल में नहीं लिखेंगे, दिए गए जगह पर ही हम उसके जो उत्तर है उसको वहां पर लिखेंगे, ठीक है। अब देखते हैं पहेलियां। छत्तीसगढ़ी पहेली का हिंदी में अर्थ लिखिए, ठीक है ना। अब यहाँ पर आप लिख सकते हैं जैसे कि नंबर वन, अलार दे दुलार दे लेके कचार दे, तो आप यहाँ लिख सकते हैं छेना, ठीक है ना। उसी प्रकार पड़वा खेत में बिलवा नांगर, तो आप लिख सकते हैं कलम दवात, या आप लिख सकते हैं जैसे कि ब्लैक बोर्ड और कलम, है ना, तो आप क्या लिख सकते हैं, आपके श्याम पट और कलम लिख सकते हैं। तीन सिंह के कारी गाय दूध देवता अब्बड़ मिठाई, तो यहाँ पर आप लिख सकते हैं जैसे कि सिंघाड़ा, ठीक है ना। ये हमारे लिए आपके प्रश्न के उत्तर हो जाते हैं, ठीक। तो ध्यान रखिएगा कि जब आपको आंसर लिखने के लिए दिया जाए पूरी तरह हिंदी की तरह नियम को पालन करना है। कौन से हिस्से में बेटा, जब वो आपका व्याकरण का पक्ष में वन लाइनर वाला क्वेश्चन हो, या वो हमारे लिए व्याकरण का ऐसा पक्ष हो जो एक वाक्य में लिखने के लिए उत्तर दे, या फिर आपको विकल्प के तौर पर चीजें दे, तो दिए गए स्थान पर ही आपको लिखना है। हालांकि बगल में जगह है तो मैं बगल में लिख दूं, डैश करके यहाँ छेना लिख दूं, यहाँ पर ब्लैक बोर्ड और कलम लिख दूं, यहाँ पर मैं सिंघाड़ा लिख दूं, नहीं, क्योंकि दिए गए स्थान में ही आपको लिखना है। और इस तरह छत्तीसगढ़ी बोली भाषा के अंतर्गत पहला हिस्सा आपके लेक्चर वीडियो के माध्यम से कंप्लीट होता है कि व्याकरण पक्ष से यदि मुझे प्रश्न पूछा जाए तो मैं कैसे लिखूं, तो मैंने आपको बता दिया कि किस रूप में उसके उत्तर को लेखन करना है। पहली बात, छत्तीसगढ़ी व्याकरण है तो जिस तरह आपको इंस्ट्रक्शन देगा कि छत्तीसगढ़ी से हिंदी लिखिए, हिंदी से छत्तीसगढ़ी लिखिए, ऐसी सिचुएशन में शासन जिसे मान्य करती है उन्हीं शब्दों को लिखना है। दूसरी बात, जब तक छत्तीसगढ़ी भाषा में उससे संबंधित वर्ड अवेलेबल है तब तक हमें उसे ही मेंशन करना है। हमारे तरफ तो ऐसा कहा जाता है या हम इसे ऐसा लिख सकते हैं, उस पर कोई भी बात यहाँ पर राजी नामा में रखा नहीं जाएगा, ठीक है। दूसरी बात कि आप शब्दकोश भी देखेंगे ना तो छत्तीसगढ़ के अंदर भी ये बताया गया है कि किसी शब्द को कई नाम से और पुकारते हैं, जैसे कि आपकी गौरैया, गौरैया को गुड़हेरिया भी कहते हैं, गोडेला भी कहते हैं, गोरेला भी कहते हैं और बामन चिरई भी कहते हैं। इनमें से आप कोई एक चीज लिख सकते हैं। क्यों? क्योंकि छत्तीसगढ़ी शब्दकोश के अंतर्गत कुछ चीजें जिसे अलग अलग नाम से पुकारते हैं वो भी मेंशन है। जैसे कि आपका देखने वाली बात, जैसे कि आपका चमगादड़, तो चमगेदरी भी कहते हैं और गिदराइल भी कहते हैं। जैसे कि आपका लोमड़ी, इसे कोलिहा कहते हैं, फेकारी कहते हैं, खेखर्री कहते हैं। लेकिन जो आपके महाराष्ट्र बॉर्डर है या कुछ अलग एरिया है, उधर उसे और कुछ कहा जाता होगा, उसको मान्य नहीं करेंगे। क्लियर हो गया? तो छत्तीसगढ़ शासन जिन शब्दों को मान्य मानती है, जिसका प्रचलन छत्तीसगढ़ की अधिकांश जनता के द्वारा किया जाता है, उस पर ही आप लेखन की प्रक्रिया में उस चीज को निभा सकते हैं। ठीक है, अगले लेक्चर वीडियो में बचा हुआ इसका साहित्यिक खंड कि छत्तीसगढ़ी भाषा में साहित्यिक रचनाओं से किस प्रकार के प्रश्न पूछे जाते हैं, तो छत्तीसगढ़ के साहित्यकार और उनकी रचनाएं, साथ ही छत्तीसगढ़ी भाषा में उनकी अन्य चीज क्षेत्र में उसका योगदान, छत्तीसगढ़ की आपके लोक साहित्य, उसके विकास क्रम, इन सभी से संबंधित प्रश्नों को लेकर बोली भाषा, भाषा परिवार, इन चीजों से किस प्रकार के प्रश्न पूछे जाते हैं और आपका उत्तर लेखन कैसा होना चाहिए, इन चीजों को लेकर आपके सामने एक बार फिर से उपस्थित होंगी। तब तक के लिए लेती हूँ विदा। अब तक मेरे साथ जुड़े रहने के लिए सभी बच्चों को ढेर सारी शुभकामनाएं, ढेर सारा प्यार। Thank you so much और हमेशा की तरह love you and God bless you to all my बच्चा।